उत्तर प्रदेश सरकार प्रदेश में पुलिसिंग को बहतर बनाने के लिए लगातार काम कर रही है प्रदेश सरकार ने इसी को ध्यान में रखते हुए गोरकपूर में गोरकनाथ मौडरन थाने का निर्मान कराया है सत्रा दस्मलो एक जीरो करोड की लागत से लोक निर्मान विभाग के द्वारा बना ये भवन राज्य का अगरणी और गुरक पुर्जिले का सबसे आधुनिक थाना है 2021 में इसका निर्मान कारे सुरू किया गया था जो अब फरवरी 2023 तक पूरा हो गया है लोक निर्मान विभाग इसे अब पुलिस विभाग को सौपने की तयारी में है अगर हमी इस मौडरन थाने में सुविधाओं की बात करें तो ये 10,000 स्कौाइर फिट में फैला हुआ है पांच मंजिला ये भवन तमाम तरह के अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है थाने में मिटिंग हॉल के साथ साथ कौन स्टेवलों के लिए बैरेक का भी निर्मान किया गया है लोक निर्मान विभाग का दावा है कि ऐसा मौडरन थाना पुर्वांचल में कहीं नहीं है आपके जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में कानून बिवस्था को और बहतर बनाने के लिए परदेश सरकार बिभिन जिलों में मौडरन थानों का निर्मान करा रही है इसके तहट स्रावस्ति जिले के लावा वरारसी के सिंधोरा थाना को मौडरन थाना बनाये गया है अब गुरक पूर्ग में गुरक नात मौडरन थाना बनने से पुरवांचल छेतर में पुलिस को और अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हो सकेंगी इस वीडियो में फिलाल इतना ही आप देखते रहे बाते यूपी की